इस वीडियो में TATA STEEL एवं Vedanta deal news big news लगा रहा हूँ, किंतु छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो में लाइक कर दीजिए प्लीज़। TATA STEEL के सीईओ ने वेदांता डील पर अटकों को ख़त्म कर दिया है। कंपनी 2030 तक भारतीय बाजार में अपनी वार्षिक इस्पात उत्पादन क्षमता को 40 एमटीपीए तक बढ़ाने की योजना बना रही है। TATA STEEL के सीईओ टीवी नरेंद्रन ने स्पष्ट कर दिया है कि कंपनी कोई नया अधिग्रहण नहीं करना चाहती है। यह बयान वेदांता लिमिटेड के स्टील व्यवसाय के अधिग्रहण में TATA STEEL की संभावित रुचि के बारे में पूछताछ के जवाब में आया है। समाचार एजेंसी पीटीआई की रिपोर्ट के अनुसार टीवी नरेंद्रन ने कहा, हम किसी अन्य नए अधिग्रहण के लिए इतने उत्सुक नहीं हैं, हमें इसकी ज़रूरत भी नहीं है। इस बयान के साथ सीईओ के शब्द वेदांता के साथ संभावित सौदे को लेकर चल रही अटकलों को दूर कर देती है। नरेंद्रन ने इस बात पर जोर दिया कि TATA STEEL को अपनी मौजूदा साइटों पर काफ़ी काम करना है। कंपनी ने 2030 तक भारतीय बाजार में अपनी वार्षिक इस्पात उत्पादन क्षमता को 40 मिलियन मीट्रिक टन तक बढ़ाने की रणनीति तैयार की है, जो इसकी लगभग 22 मीट्रिक टन की वर्तमान क्षमता को एक महत्वपूर्ण वृद्धि है। यूके में TATA STEEL के परिचालन के बारे में नरेंद्रन ने टिप्पणी की कि कंपनी अभी भी समाधान खोजने के लिए यूके सरकार के साथ लगी हुई है। उन्होंने स्पष्ट किया है कि कुछ अपस्ट्रीम परिसंपत्तियों और कुछ उपकरणों की विश्वसनीयता के मुद्दे को छोड़कर यूके परिचालन आमतौर पर सुचारू है। TATA STEEL यूके में सबसे बड़ी इस्पात विनिर्माण सुविधा संचालित करती है, जो पोर्ट टेलबोट, साउथ वेल्स में स्थित है। यह सुविधा क्षेत्र में विभिन्न परिचालनों में लगभग 8000 व्यक्तियों को रोजगार भी देती है। कंपनी ने कार्बन उत्सर्जन को कम करने के उद्देश्य से अपनी पहल का समर्थन करने के लिए यूके सरकार से 1.5 बिलियन पाउंड की फंडिंग मांगी थी। हालांकि इस साल की शुरुआत में ब्रिटिश सरकार का प्रस्ताव TATA STEEL द्वारा अपेक्षित वित्तीय सहायता से काफ़ी कम रहा।